नमश्कर दोस्तों मैं हो पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्ड स्काय पित्र पक्ष का समापन आश्विन मास की कृष्ण अमवस्या को सर्व पित्र श्राद अमवस्या के साथ होता है इस साल ये अमवस्या 9 अक्टूबर 2018 को पड़ेगी अगर कोई परिवार अपने पित्र का श्राद तिथी विशेश को ना कर पाया हो या श्राद की तिथी मालूम ना हो तो सर्व पित्र अमवस्या को श्राद कर सकता है पित्र पक्ष के आखरी दिन का काफी महत्व होता है क्योंकि इस दिन कुछ कार्यों को करने से श्राद करने का पूर्ण नहीं मिल पाता है आईए आपको बताते हैं कि सर्व पित्र अमवस्या को कौन से काम नहीं करने चाहिए पित्र पक्ष के दौरान श्राद कर्म करने वाले व्यक्ति को आखरी दिन पान नहीं खाना चाहिए और ना ही शरीर पर ते लगाना चाहिए सर्व पित्र अमवस्या के दिन श्राद कर्म करने वाले व्यक्ति को गुसा नहीं करना चाहिए गुस्सा करने से श्राद क्रिया के बाद मिले पुर्ण नश्ट हो जाते हैं और साथ ही पित्र नाराज होते हैं बिना संकल के श्राद पूरा नहीं माना जाता इसलिए अंतिम दिन हाथ में अक्षत चंदन, फूल और तिल लेकर पित्रों का तरपड करें इससे पित्र प्रसन होते हैं साथ ही अपना आशरवात देते हैं पित्र पक्ष के अंतिम दिन ब्रामडों और गरीबों को भोजन कराना शुब माना जाता है और पित्र दोशतरी मुक्ती मलती है इसलिए पित्रपक्ष के समापन के समय इन बातों का ध्यान रखना बेहत जरूरी है इस वीडियो में फिलहाले इतना ही हम जलत लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहें बोल्ट स्काई से